चुनाव के लिए आरक्षण की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है और बुरहानपुर में भी अब दावेदारों ने ताल ठोकना शुरू कर दिया है। इस बार बुरहानपुर सामान्य महिला सीट के लिए आरक्षित हुई है। ऐसे में महिला दावेदारों के लिए उनके पति सक्रिय हो चुके हैं। इनमें पूर्व मेयर और संगठन के नेता हैं जो मेयर चुनाव में पत्नी धर्म निभाने के लिए सक्रिय हो चुके हैं। बीजेपी यहां पंद्रह साल से काबिज है। ऐसे में कांग्रेस विकास न करने का आरोप लगा रही है तो बीजेपी का दावा विकास का है।
रहेगा आपके पास जनता के बीच जाने।
पहले तो मेरी जनता ने जो अभी अमृत योजना एक योजना चल रही है, वो जो जब मेरे पति महापौर थे तब ये योज, योजना का क्रियान्वयन किया था। ये इस योजना का और एक ड्रेनेज की जो पाइपलाइन डल रही है, वो दो योजनाएं अपने शहर में चल रही है। उसके कारण हमारे शहर की जो मेरी जनता है, उस धूल मिट्टी का बहुत ज़्यादा और रोड खोदने के कारण जो असुविधा हो रही है, मैं उस पर पहले काम करूंगी और गुड गवर्नेंस इस शहर में लाने का काम करूंगी।
कांग्रेस की जिला अध्यक्ष कह सकते हैं, महिला जिला अध्यक्ष है।
सबसे पहले महिलाओं के लिए, बच्चों के लिए, स्कूल के लिए, कॉलेज के लिए योजनाओं में योजनाओं का अमल करके उसमें ये किया जाएगा कि जो भी बच्चों को बाहर जाना पड़ रहा है पढ़ने के पॉलिटेक्निक कॉलेज के लिए और आयुर्वेद कॉलेज के लिए जो सड़कें नहीं बन पाई है क्योंकि बहुत दूर है बुरहानपुर के जिले के भी, यानी आउट ऑफ सिटी रहने से जो आयुर्वेद कॉलेज के लिए आने जाने के लिए जो आगमन के लिए सिटी बस रहती है उसका भी हमने सोच रखा है।
पिछले पंद्रह साल में कुछ हुआ नहीं और बहुत हालत ख़राब है शहर की और हम चाहेंगे कि शहर की बहुत अच्छा विकास हो और अच्छे से अच्छा सब चीज़ें हो, सड़कें बने, बच्चों के लिए सब चीज़ें हो, महिलाओं के लिए सब काम हो और बहुत सारा अगर मौका दे जनता तो सब करेंगे हम।
बात करते हैं पूर्व महापौर अतुल पटेल जी, जो कि वरिष्ठ भाजपा नेता भी है। जिस तरह से कहा जा रहा है कांग्रेस के द्वारा कि यहाँ पर विकास नहीं हुआ।
कांग्रेस के भी यहाँ पे महापौर रहे हैं, लेकिन उनके कार्यकाल को दो वर्ष मैं भी उनके टाइम दो बार पार्षद भी रहा हूँ, लेकिन जो कार्य भाजपा के शासनकाल में महापौरों के हुए, वैसी योजना तब तो वेतन देने और स्ट्रीट लाइट के बिल भरने की तक समस्या होती थी।
गुड गवर्नेंस की जो बात की जा रही है, इन पंद्रह सालों में वो कहीं नहीं देखने को मिला। इन्होंने जितने भी कार्य करने की, विकास के कार्य करने की कोशिश की है, सब में भ्रष्टाचार रहा। आप लोग भी जानते हैं, शहर की जनता भी जानती है, और विकास के नाम पे इन्होंने शहर के लोगों को परेशान करने की कोशिश की है।
ये पंद्रह सालों में जब महापौर हमारे बने, उसके बाद शहर की स्थितियाँ क्या है ये सबको मालूम है। ग्यारह हज़ार मकान ऐसे नहीं बने हैं। यदि कोई भ्रष्टाचार हुआ है उस पर हमने कार्रवाई भी कराई है। भ्रष्टाचार शासन में बैठे कई बार अधिकारी बाबू से होता है, हम उसके खिलाफ भी कार्रवाई करते हैं।
कैमरा पर्सन दीपक के साथ गोपाल देवकर, बंसल।